Good morning students, class twelfth geography में अपना जो टॉपिक चल रहा था वो थर्ड चैप्टर जनसंख्या वितरण, घनत्व और वृद्धि, जिसमें अपन ने कल फर्स्ट बारे में अपन जनसंख्या का वितरण और घनत्व के बारे में समझा था और उसमें मानव को संसाधन के रूप में किस प्रकार से देखा जाता है। उसके बाद में अपन ने जनसंख्या वितरण के प्रतिरूप को समझा था जो सात पॉइंटों के माध्यम से दिया हुआ था। फिर अपन ने देखा था विश्व जनसंख्या का वितरण किस प्रकार से कौन कौन से राष्ट्रों में कितनी जनसंख्या निवास करती है, कौन से महाद्वीपों में कितनी आबादी निवास करती है, तो वो अपन ने देखा था, जिसमें अपन देख रहे थे कि महाद्वीपों के अनुसार जनसंख्या का वितरण 2013 के अनुसार, ये संयुक्त राष्ट्र संघ की रिपोर्ट के अनुसार दिया हुआ है। तो इसमें अपन ने कल यहाँ पर देखा था कि अब इसमें अपने यहाँ से टॉपिक स्टार्ट करते हैं कि यदि जनसंख्या के वितरण को विभिन्न देशों के अनुसार देखें तो उनके क्षेत्रफल और जनसंख्या के वितरण में बहुत सारी असमानताएं देखने को मिलती है, विषमताएं देखने को मिलती है। विश्व के कुछ बड़े राष्ट्र जो है वहाँ पर कम जनसंख्या वाले और जो छोटे राष्ट्र है या छोटे क्षेत्र वाले जो देश है उनमें जनसंख्या का दबाव या सघन जनसंख्या निवास करती है। अब अपन यहाँ से स्टार्ट करते हैं आज कि अधिक दिखाई देता है। जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के कुछ देशों की सारणी यहाँ पर दी हुई है। जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के कुछ बड़े देश जहाँ पर जनसंख्या के आधार पर अपन इसका सारणी को देखेंगे तो सबसे अधिक जनसंख्या चीन की, फिर उसके बाद भारत की, फिर संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, पाकिस्तान, रूस। ये अपन स्टार्टिंग की जो छः सात जो देश है जो ज़्यादा जनसंख्या वाले, जैसे अपन चीन से लेकर के पाकिस्तान या रूस तक का जो पार्ट सात देश है या आठ देश देख लेते हैं, तो आठ देशों को तो अपने को याद करना ही करना है कि विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाले ये आठ देश कौन कौन से हैं, ये इनके आधार पर अपन आगे बढ़ेंगे। तो अपन सारणी तीन पॉइंट दो को अपन ने देखा, तो उसके बाद में अपन आगे देखते हैं कि विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश चीन है, जिसकी जनसंख्या 2013 के अनुसार तेरह सौ सत्तावन मिलियन है, या अपन बोल सकते हैं 135 करोड़ जनसंख्या यहाँ पर निवास करती है। जनसंख्या आकार की दृष्टि से भारत जो है बारह सौ छिहत्तर यानी एक सौ सत्ताईस, अब ये वर्तमान में दो हज़ार, ये दो हज़ार तेरह के अनुसार है, जबकि अपन 2011 की जनगणना के अनुसार 121, तो यहाँ पर 127 करोड़ जनसंख्या हो गई। दूसरे स्थान पर आता है तथा 316 मिलियन बिलियन की जनसंख्या के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका जो तीसरे स्थान पर आता है, संयुक्त यूएसए जिसको अपन बोलते हैं, ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का एक देश है, संयुक्त राज्य अमेरिका जो तीसरे स्थान पर आता है। चौथे नंबर पर आता है इंडोनेशिया 248 मिलियन के साथ और ब्राज़ील जो है एक सौ छियानवे मिलियन के साथ अगले स्थान पर आता है। विश्व जनसंख्या में यदि अगर देखने को देखा जाए तो सबसे सर्वाधिक वृद्धि विकासशील और कम विकसित राष्ट्रों में, यानी जनसंख्या की जो ज़्यादा वृद्धि हुई है वो विकासशील और कम विकसित पिछड़े हुए राष्ट्रों में ज़्यादा देखने को मिली है। विकसित राष्ट्रों में जनसंख्या पर नियंत्रण किया जा चुका है, लेकिन अपने विकासशील राष्ट्रों के अंदर जनसंख्या आज भी लगातार वैसे ही बढ़ती जा रही है। जनसंख्या वितरण के स्थानिक दृष्टिकोण के अनुसार अगर देखा जाए तो विश्व की नब्बे प्रतिशत जनसंख्या उत्तरी गोलार्ध में निवास करती है। उत्तरी गोलार्ध में विश्व की नब्बे प्रतिशत जनसंख्या।
जबकि दस प्रतिशत जनसंख्या दक्षिणी गोलार्ध में अपन कह सकते हैं। विश्व को जनसंख्या वितरण की दृष्टि, अब जनसंख्या वितरण के आधार पर हम विश्व को कुछ भागों में डिवाइड करते हैं, यानी ज़्यादा जनसंख्या वाले, कम जनसंख्या वाले, मध्यम जनसंख्या वाले या निम्न जनसंख्या वाले जो देश है, इस प्रकार से हम कुछ भागों में इसको डिवाइड करेंगे और डिवाइड करके इसका अध्ययन करेंगे। तो अब इसको एक क्वेश्चन बना लेना ये कि विश्व जनसंख्या के वितरण की दृष्टि से विश्व को कितने भागों में विभाजित किया हुआ है। तो अपन सबसे पहले देखते हैं कि अब इसमें अपने को विश्व के महत्वपूर्ण जो देश है उनके नाम भी याद हो जाएंगे, साथ में इन देशों को मानचित्र में भी भरना है। तो सबसे पहले अपन देखेंगे सघन जनसंख्या, यानी बहुत ज़्यादा सघन जनसंख्या वाले जो देश है वो विश्व में कौन कौन से हैं। तो विश्व के पांच प्रदेश ऐसे हैं जो अपन ने भी देखा था, ये सारणी में देख सकते हो आप दोबारा कि पांच देश स्टार्टिंग के चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, ये पांच देश ऐसे हैं जहाँ पर जनसंख्या सघन रूप में पाई जाती है। विश्व के पांच देश ऐसे हैं जहाँ सघन जनसंख्या निवास करती है। यहाँ सघन जन घनत्व, अब जनसंख्या ज़्यादा होगी तो घनत्व भी वहाँ पर ज़्यादा होगा। इन प्रदेशों में कौन कौन से आते हैं? पूर्वी एशिया के चीन, अब केवल सबसे इनमें भी ये तो अपन ने विश्व के आधार पर देखा सारणी में संयुक्त सबसे सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश। अब अपन केवल एशिया महाद्वीप के आधार पर देखें तो एशिया महाद्वीप में इन पूर्वी इन प्रदेशों में पूर्वी एशिया के चीन, जापान, दक्षिणी कोरिया, ताइवान, हांगकांग, दक्षिणी एशिया। अब ये तो था इन प्रदेशों में पूर्वी एशिया में, पूर्वी एशिया में सघन जनसंख्या वाले देश कौन कौन से, इससे अपन मानचित्र भी क्लियर हो जाता है कि पूर्वी एशिया के देश कौन कौन से हैं। चीन हो गया, जापान, दक्षिण कोरिया, ताइवान, हांगकांग, ये पांच ऐसे देश हैं जो पूर्वी एशिया में आते हैं। दक्षिण एशिया में बात करें तो दक्षिण एशिया में भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल और संपूर्ण दक्षिणी पूर्वी एशिया, पूरा संपूर्ण दक्षिणी पूर्वी एशिया में भी सघन जनसंख्या निवास करती है। उत्तरी पश्चिमी यूरोप के Great Britain, Germany, Holland, Belgium, France, Ireland, Denmark, Spain और इटली, ये महत्वपूर्ण देश है जहाँ पर सघन जनसंख्या निवास करती है। पूर्वी व उत्तरी अमेरिका के उत्तरी पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, दक्षिणी पूर्वी कनाडा आदि ऐसे देश हैं जहाँ पर सघन जनसंख्या निवास करती है। उत्तरी अमेरिका में सन सत्रह सौ उन्यासी की औद्योगिक क्रांति के उपरांत जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ी है। तो ये सघन जनसंख्या वाले, जिसमें अपन ने एशिया के कुछ देशों के नाम, अमेरिका के, इसके बाद में यूरोप के कुछ देशों के नाम, तो ये महत्वपूर्ण ऐसे देशों के नाम है। जितने भी ये देशों के नाम आए इनको मानचित्र में ढूंढने का प्रयास करना है। जो एटलस की बुक है उस एटलस की बुक में अपने को ये देश ढूंढने और भारत विश्व के मानचित्र में इनको भरना भी है। सामान्य जनसंख्या के प्रदेशों की अगर बात करें, सामान्य यानी सघन से थोड़े कम, ऐसे भौगोलिक प्रदेशों में पारिस्थितिकी जनसंख्या निवास के लिए सामान्य दशाएं प्रदान करती है और यह मानव ने अनेक स्थानों पर प्रकृति के साथ अपना सामंजस्य बिठा रखा है। एंडीज पर्वत पर प्रतिकूल भौतिक दशाओं के होते हुए भी तांबे की उपलब्धता के कारण, अब यहाँ पर जो लोग हैं प्रतिकूल परिस्थितियाँ होने के बावजूद भी तांबे की उपलब्धता के कारण यहाँ पर कुछ लोग निवास करते हैं जिनको वहाँ पर रोजगार मिला हुआ है इसके माध्यम से। यहाँ पर अनेक स्थानों पर प्रकृति के साथ अनुकूलन या समायोजन भी किया जाता है, लेकिन एंडीज पर्वत पर प्रतिकूल, प्रतिकूल का अर्थ होता है विपरीत भौतिक दशाओं के होते हुए भी तांबे की उपलब्धता के कारण चिल्ले की चुगाई कामरा कनाडा के यूरेनियम शहर में यूरेनियम के कारण तथा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में स्वर्ण खदानें के कारण सघन जनसंख्या वहाँ पर निवास करती है। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर किसी कारण से कोई धातु की उपलब्धता के कारण वहाँ पर जनसंख्या जो है निवास करती है। विरल जनसंख्या वाले प्रदेशों में अगर बात करें तो ये प्रदेश विश्व के सत्तर प्रतिशत भूभाग पर स्थित है। ये जो प्रदेश है विश्व का सत्तर प्रतिशत भूभाग पर विरल जनसंख्या पाई जाती है या विश्व की मात्र पाँच प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है तथा इन क्षेत्रों में स्थिति उच्चावच जलवायु की विषम परिस्थितियों के कारण जनसंख्या विरल पाई जाती है, यानी कम जनसंख्या निवास करती। अब इसके बाद में चौथे चार महत्वपूर्ण भागों में इसको डिवाइड किया। अति न्यून, बहुत ही कम जनसंख्या वाले क्षेत्र, जैसे विश्व विश्व के विशाल स्थल भाग पर बिना आबादी वाले या लगभग निर्जन प्रदेशों का मुख्य कारण जलवायु और वहाँ की, या वहाँ की जो जलवायु है उसके कारण, जैसे बहुत ज़्यादा ठंडी, बहुत ज़्यादा गर्म, तो ऐसी जलवायु में कोई भी व्यक्ति निवास करना पसंद नहीं करता है। तो जलवायु की कठोरता के कारण ऐसे क्षेत्र निर्जन प्राय पड़े रहते हैं। ऐसे क्षेत्रों में अति शीतल, उष्ण मरुस्थल, उच्च धरातलीय, विषम रेखीय आर्द्रवन, मध्य अक्षांशीय मरुस्थल आदि आते हैं, जहाँ पर बहुत ही कम जनसंख्या निवास करती है। तो ये अपने चार विश्व को अपन ने चार महत्वपूर्ण भागों में डिवाइड किया है। चार महत्वपूर्ण भागों में विश्व को किसके आधार पर, जनसंख्या वितरण की दृष्टि से संपूर्ण विश्व को चार क्षेत्रों में इसको विभाजित किया है। सघन जनसंख्या वाले प्रदेश, सामान्य जनसंख्या वाले प्रदेश, विरल जनसंख्या वाले प्रदेश और बहुत ही कम अति न्यून जनसंख्या वाले प्रदेश, इनमें अपन ने इसको बांटा है। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। अब इसमें अपने कुछ डायग्राम बना हुआ है, इस डायग्राम के माध्यम से अपन देखते हैं कि हमारी जनसंख्या को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं। तो अपन सबसे पहले देखेंगे विश्वव्यापी कारक। तो विश्वव्यापी कारक में अवस्थिति, जहाँ पर व्यक्ति निवास करता है वो होती है अवस्थिति, यानी कहाँ पर स्थित है। जलवायु प्रभावित करती है, वहाँ का धरातल। विश्वव्यापी कारक में संपूर्ण विश्व में जिन जनसंख्या को प्रभावित करने वाले कारक जो है अवस्थिति, जलवायु दशा, धरातल और समुद्र तल से ऊंचाई, ये चारों चीज़ें ऐसी है जो किसी न किसी रूप में मानव को प्रभावित करती है। ये तो विश्व के स्तर पर। अब अपन बात करें किसी प्रदेश के स्तर पर, प्रादेशिक कारक में अगर देखें तो उस प्रदेश की भूमि की बनावट, वहाँ पर जल की आपूर्ति, वहाँ की मिट्टी, वहाँ की वनस्पति, वहाँ की खनिज संपदा और वहाँ के शक्ति संसाधन, ये भी क्या करते हैं, यानी एक राज्य के स्तर पर या प्रदेशीय स्तर पर जनसंख्या को प्रभावित करते हैं। जनसंख्या के सघन और विरल होने के कारण माने गए हैं। सांस्कृतिक कारक भी कुछ ऐसे हैं जिसकी वजह से भी जनसंख्या का वितरण को, जनसंख्या का घनत्व प्रभावित होता है, जनसंख्या का वितरण प्रभावित होता है। और वितरण प्रभावित होगा तो घनत्व ऑटोमेटिक प्रभावित होगा। तो घनत्व और वितरण दोनों चीज़ों अपन यहाँ पर पढ़ रहे हैं जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारण, तो घनत्व में भी हम इनको प्रदर्शित कर सकते हैं।
आर्थिक दशा, उन्नति का स्तर, राजनीतिक स्थिति, मनोविज्ञान, परिवहन और व्यापार, ये भी क्या करते हैं सांस्कृतिक रूप में। अब ये सांस्कृतिक इसको इसलिए कहा गया है कि इन सारी चीज़ों की जो व्यवस्था है वो मानव द्वारा की जाती है, इनका निर्माण मानव द्वारा किया जाता है, इसलिए सांस्कृतिक आर्थिक अवस्था यानी व्यक्ति के रोजगार की दृष्टि से, उन्नति का स्तर यानी उसके विकास की अवस्था, राजनीतिक उस क्षेत्र में जो राजनीतिक स्तर पर मानव ने जो उन्नति की है वो, या मनोवैज्ञानिक क्षेत्र पर की दृष्टि से, या परिवहन या व्यापार की दृष्टि से, ये भी सांस्कृतिक कारक भी प्रभावित करते हैं। अब तीसरा है सामयिक कारक। समय के अनुसार वातावरण के अनुकूलन, पारस्परिक निर्भरता, एक दूसरे के ऊपर निर्भरता भी क्या करती है, व्यक्ति को कई बार बाहर जाने से रोके रखती है कि हम इस क्षेत्र को छोड़कर दूसरे स्थान पर जाएंगे, हो सकता है वहाँ पर नए व्यक्ति किस प्रकार, तो किसी न किसी प्रकार का व्यवहारिक जो क्षेत्र होता है, पारस्परिक जो प्रेम व्यवहार जो होता है, उसके कारण भी व्यक्ति वहाँ पर रुका रहता है। कई बार धर्म के कारण भी क्या होता है, व्यक्ति वितरण को प्रभावित करता है। धर्म, हम ऐसे क्षेत्र में जाकर निवास करना पसंद करेंगे जहाँ पर हम अपने धर्म के लोग निवास करते हो। ये मनुष्य की स्वभाव है, यानी व्यक्ति उन्हीं व्यक्तियों के मध्य जाकर जो अपने अपनी संस्कृति के अपनी समान रहने वाले व्यक्ति है। हम जैसे कोई मुस्लिम क्षेत्र है और उस मुस्लिम क्षेत्र में जाकर हम निवास करते हैं तो वहाँ पर वो जो हिंदू संस्कृति वाला व्यक्ति है वो एडजस्ट नहीं हो पाता, या कोई मुस्लिम व्यक्ति है हिंदू क्षेत्र में जाकर निवास करता है तो उनको एडजस्टमेंट करना पड़ता है, यानी वो अपने अनुकूल वहाँ पर निवास नहीं कर सकते। तो इनमें कुछ न कुछ धार्मिक परिवर्तन ऐसे होते हैं जिसके कारण वो असहज महसूस करता है। सामाजिक संरचना अपने समाज की बनावट के आधार पर, हम सबसे पहले किसी क्षेत्र विशेष में जाते हैं तो सबसे पहले कि हम यहाँ पर अपने को अपना आवास बनाना है तो वहाँ पर अपना आसपास देखते हैं यहाँ पर किस समुदाय के लोग निवास करते हैं, किस धर्म समुदाय के लोग नहीं मिले तो फिर अपन देखते हैं धर्म के लोग निवास करते हैं, धर्म के नहीं मिले तो क्षेत्र विशेष के लोगों को भी महत्व देते तवज्जो देते। किसी अन्य देश में चले जाए तो वहाँ पर अपन अपने देश के लोगों को महत्व देते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म से संबंधित हो। तो इसी प्रकार ये मनुष्य का स्वभाव होता है जिसके कारण कुछ महत्वपूर्ण ऐसे कारक है जो जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट अपन देखते हैं जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक में देखा जाए तो पृथ्वी पर जनसंख्या के वितरण में समय समय पर परिवर्तन होता रहा है। वर्तमान वितरण की मुख्य विशेषता यह है कि पृथ्वी के स्थल मंडल पर मानव का निवास अति विषम। पृथ्वी के स्थल मंडल पर मानव का जो निवास है वो बहुत ज़्यादा विषम है, यानी बहुत ज़्यादा विषमपूर्ण है। जनसंख्या वितरण में अधिक विषमता के कई कारण हैं, परंतु स्थल पर इनके वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों को अपन ने यहाँ पर समझने का प्रयास किया। ये जो कारक दिए हुए इसी का जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले विश्वव्यापी कारक, प्रादेशिक कारक, सांस्कृतिक कारक और सामयिक कारक, ये ऐसे कारक है जो किसी न किसी रूप में जनसंख्या के वितरण, जनसंख्या के फैलाव को क्या करते हैं, प्रभावित करने का काम करते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन देखेंगे जनसंख्या महासमूह। इसमें महासमूह के बारे में एक बार थोड़ा सा परिचय इसमें देख पढ़ लेते हैं, उसके बाद में अपन महासमूह को स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट में। विश्व में जनसंख्या के वितरण के भौगोलिक विश्लेषण से स्पष्ट होता है कि कुल जनसंख्या का लगभग 80% भाग 20 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य और पृथ्वी का 50% भूभाग मानव निवास के अनुकूल यानी मानव रहने योग्य नहीं है। 50% भाग नहीं होने के कारण लगभग निर्जन है।
इस प्रकार जनसंख्या का एक बड़ा भाग विश्व के चार विशाल क्षेत्रों में निवास करता है। चार विशाल क्षेत्र जिसको अपन महाजन समूह बोलते हैं, जो भौगोलिक दृष्टि से महाद्वीपों के कुछ विशेष उपयुक्त भाग है जहाँ पर मानव जनसंख्या में की दृष्टि से सघन रूप में निवास करता है। कुछ ऐसे महासमूह है, तो इन्हीं के आधार पर अपन ने क्या किया, भौगोलिक दृष्टि के आधार पर इन विस्तृत बसे क्षेत्रों को प्रमुख जनसंख्या, तो अपन इसको महाजन समूह की परिभाषा देखेंगे पहले कि इन विस्तृत बसे क्षेत्रों को प्रमुख जनसंख्या महाजन समूह कहा जाता है, जनसंख्या समूह कहा जाता है। ये जनसंख्या महासमूह जिसमें पहला है एशियाई जनसमूह, यूरोपीय जनसमूह, अमेरिकी जनसमूह और अफ्रीकी जनसमूह। ये चार ऐसे महत्वपूर्ण जनसमूह है जहाँ पर सघन जनसंख्या या महत्वपूर्ण रूप से संपूर्ण विश्व की अधिकतर आबादी इन चार जनसमूह में निवास करती है। तो इन चार जनसमूह के बारे में अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ध्यान से कि चार जनसमूह जो है कौन कौन से हैं, तो उन चार जनसमूह के बारे में नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।